हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे SSC CGL 2017 tier 1 का एक पेपर, और ये पेपर 6 अगस्त 2017 को इवनिंग शिफ्ट में कंडक्ट हुआ था। तो चलिए डिस्कस करते हैं इस पेपर को। देखिए, ये स्पॉटिंग एरर का पार्ट है और इसमें क्वेश्चन दिया है जो कि चार पार्ट में डिवाइड है और इसमें आपको एरर निकालनी है। Not too long then the lodge was the only place to stay here. देखिए, सेंटेंस का मतलब है कि यदि बहुत ज़्यादा पहले की हम बात नहीं करें तो, ये जो फ्रेज़ है, ये पर्टिकुलर फ्रेज़ है, इसका मतलब है यदि हम बहुत ज़्यादा पहले की बात नहीं करें तो lodge was the only place to stay here, मतलब लॉज एकमात्र प्लेस था यहाँ पर स्टे करने के लिए। ये सेंटेंस का मतलब है। और इसका जो करेक्ट यूसेज होता है, करेक्ट जो फ्रेज होता है वो होता है if not too long ago. ठीक है, if not too long ago. हालांकि ये लिटरेचर में यूज होता है ये फ्रेज, लेकिन एसएससी में ये पूछा गया है। तो ये जो फ्रेज है, आप जो फर्स्ट पार्ट जो देख रहे हैं, ये वाला जो पार्ट, ये पार्ट इसमें रॉन्ग है और इस क्वेश्चन में आपका आंसर होगा ए। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, he was able to put pen paper only much later, मतलब बहुत बाद में पेन पेपर को आ, कर पाया। एक्चुअली ये फ्रेज है एक, put pen to paper. Put pen to paper का मतलब है कि पेपर के ऊपर कुछ लिखना शुरू करना। ठीक है, तो he was able to put, यहां तक तो ये सेंटेंस सही है, put pen to paper, put pen to paper, यहां पर इसमें, यहां पर इसमें टू आना चाहिए, यानी आपका जो सेकंड पार्ट है ये इसमें गलत है। तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर होगा सेकंड, क्योंकि जो करेक्ट फ्रेज है वो है पुट पेन टू पेपर। आप नीचे एक्सप्लेनेशन में देख सकते हैं। आगे हम क्वेश्चन देखते हैं, I sense the of the argument. Sense का क्या अर्थ है? सेंस का अर्थ है किसी चीज को भांप लेना, ठीक है, किसी चीज को, किसी चीज का अंदाजा लगा लेना। आई सेंस्ड, ठीक है। तो अगर आप ये क्वेश्चन पूछें कि आई सेंस्ड, मैंने सेंस्ड किया, तो किस चीज को सेंस्ड किया? आई सेंस्ड what. तो यहां पर आपको एक नाउन चाहिए, क्योंकि व्हाट का जो आंसर होता है वो नाउन होता है। ठीक है, आई सेंस्ड what, और व्हाट का जो आंसर होता है वो नाउन होता है। तो इसमें आपको नाउन फॉर्म चाहिए। तो नाउन फॉर्म कौन सी है? ब्यूटीफुल तो एडजेक्टिव है, ब्यूटीफुली एडवर्ब है, ब्यूटिफिकेशन भी एक्चुअली नाउन है, लेकिन जो ब्यूटिफिकेशन का अर्थ होता है एक्चुअली किसी चीज को सजाना, ठीक है। लेकिन यहां पर आपको क्या चाहिए? I sense the of the argument, मैंने उस आर्ग्यूमेंट की ब्यूटी को सेंस किया, ठीक है। ब्यूटिफिकेशन एक्चुअली डेकोरेशन के सेंस में आता है, तो इसलिए यहां पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ब्यूटी।
Sensed what, sensed beauty. ठीक है, इस तरीके से इन क्वेश्चंस को समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, the beans are turn to avoid burning. मतलब बीन्स को टर्न कर किया जाता है किसी व्यक्ति के द्वारा ताकि बर्निंग ना हो। Beans are turn to avoid burning. तो यहाँ पर आपको क्या चाहिए, मतलब उनको, उनको लगातार या नियमित रूप से टर्न किया जाता है, रेगुलरली उनको टर्न किया जाता है, उनको पलटा जाता है। तो यहाँ पर आपको एक एडवर्ब चाहिए, मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं एक वर्ब दी है टर्न्ड, लेकिन टर्न्ड को कैसे किया जाता है यहाँ पर उसको बताने के लिए आपको एक एडवर्ब चाहिए, और एडवर्ब है इसमें कॉन्स्टेंटली। तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो होगा C, the beans are constantly turn to avoid burning. ठीक है, ये एक पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है, the beans are turned by someone to avoid burning. Beans को पलटा जाता है, जब पलटा जाता है तो किसी व्यक्ति के द्वारा उसको पलटा जाता है, यानी यहां पर एक एजेंट इन्वॉल्व हो गया जिस, जिसके द्वारा इस काम को किया जाता है। तो जब एजेंट इन्वॉल्व हो जाता है तो वो पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन होता है। और चूंकि यहां पर वर्ब दी है टर्न्ड, इसको मॉडिफाई करने के लिए हम यहां पर एडवर्ब का यूज करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, सिमिलर वर्ड सिनोनिम भी बोलते हैं इनको, ड्रिबल। क्या मतलब है इसका ड्रिबल का? देखिए ड्रिबल का अर्थ होता है नॉनसेंस टॉकिंग करना। ठीक है, तो नॉनसेंस का इक्विवेलेंट तो यहां पर दिया नहीं है, नॉनसेंस वर्ड यहां पर नहीं दिया, लेकिन नॉनसेंस का इक्विवेलेंट वर्ड ब्लेदर होता है। तो ब्लेदर यहां पर आपका सही आंसर होगा। जुडिशियस का क्या अर्थ है? जुडिशियस का अर्थ होता है बुद्धिमान या प्रूडेंट या केयरफुल या एस्ट्यूट। और सेन का क्या अर्थ है? सेन का अर्थ होता है सेंसिबल, जो रीजनेबल है, जो सही है, उसको हम बोलते हैं सेंसिबल। कुछ और वर्ड हम यहाँ पर देखते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने सिनोनिम और एंटोनिम भी दिए हैं इन वर्ड्स के। जैसे ड्रिबल के सिनोनिम मैंने यहाँ पर दिए हैं, प्रैटल और बेबल भी होगा, और एंटोनिम होगा इसका काम और हश। ठीक है, ये जो सिनोनिम और एंटोनिम हैं ये हैं आपके ड्रिबल के सिनोनिम और एंटोनिम। और जुडिशियस के मैंने कुछ सिनोनिम यहाँ पर दिए हैं, आप देख सकते हैं, सेंसिबल, कॉशस और एस्ट्यूट। तो इन वर्ड्स को भी याद रखिए, सारे ऑप्शंस मैं इन वीडियो क्लासेस में आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो इस वीडियो क्लास में इनडायरेक्टली आपके हंड्रेड क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे, क्योंकि चारों ऑप्शन मैं इसमें आपको एक्सप्लेन करूंगा। परसीवियरेंस का क्या अर्थ है? परसीवियरेंस का अर्थ होता है कि एक व्यक्ति के अंदर इतनी ज़्यादा सहन करने की क्षमता होना या इतना ज़्यादा काम करने की क्षमता होना, इतना ज़्यादा उसका डिटर्मिनेशन होना कि वो लगातार उस काम को करे। परसीवियरेंस का मतलब होता है लगातार किसी काम को करना। ठीक है, तो यहाँ पर इसका इक्विवेलेंट देख लेते हैं क्या होगा। कॉवर्डिस का अर्थ तो कायरता होता है, लेथार्जी का मतलब होता है आलस या लेजी, लेजीनेस और इंडोलेंस भी लेजीनेस होता है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा इंड्यूरेंस। इंड्यूरेंस होता है सहन करने की क्षमता और परसीवरेंस होता है लगातार काम करने की क्षमता। दो, दोनों में थोड़ा सा अंतर है, लेकिन यहाँ पर चूंकि ऑप्शन में इंड्यूरेंस ही दिया है तो इसलिए इंड्यूरेंस यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। और यदि परसीवियरेंस के सिनोनिम देखे जाएं तो टेनेसिटी और डिटर्मिनेशन यहाँ पर सिनोनिम होंगे और स्टॉप और क्विट इसके एंटोनिम होंगे। और इंडोलेंस का अर्थ होता है लेजीनेस और इंडोलेंट यदि बोलें तो उसका अर्थ होगा लेजी। हैजार्डस का क्या अर्थ है? हैजार्डस का यहाँ पर आपको अपोजिट वर्ड देखना है। हैजार्ड, हैजार्ड्स का अर्थ होता है खतरा या रिस्क, जैसे हम बोलते हैं एनवायरमेंटल हैजार्ड्स, ठीक है। तो हैजार्डस का मतलब क्या होगा? पेरिलस और हैजार्डस सिनोनिम वर्ड हैं, क्योंकि पेरिल का मतलब भी रिस्क या खतरा होता है। तो हैजार्डस का जो सिनोनिम होगा वो पेरिलस होगा, लेकिन यहाँ पर आपको सिनोनिम नहीं चाहिए, यहाँ पर आपको अपोजिट वर्ड चाहिए। तो सिक्योर जो होगा वो यहाँ पर सेफ या सिक्योर वो होगा, वो अपोजिट होगा। डाइसी का क्या अर्थ है? डाइसी जैसे, जैसे शतरंज में एक डाइस होता है, ठीक है, तो उसको यदि आप चलते हैं, उससे आप खेलते हैं तो कोई सा भी पार्ट ऊपर आ सकता है। मतलब इसका मतलब होता है कि अनस्टेबल होना या, या अनप्रिडिक्टेबल होना। डाइसी का अर्थ है अनप्रिडिक्टेबल, ठीक है। और प्रीकेरियस का क्या अर्थ है? प्रीकेरियस का अर्थ है बहुत ही ज़्यादा शेकी या अनस्टेबल या क्रिटिकल, जैसे प्रीकेरियस कंडीशन होती है, ठीक है। तो डाइसी एक अच्छा वर्ड है जिसका अर्थ है रिस्की या अनप्रिडिक्टेबल। तो यहाँ पर मैंने नीचे वर्ड भी दिए हैं, इनको आप देख सकते हैं आराम से। एडवोकेसी, एडवोकेट क्या करता है? एडवोकेट आपके किसी काम को सपोर्ट करता है। तो एडवोकेसी यदि आप नहीं करते हैं, यदि किसी व्यक्ति को सपोर्ट नहीं करते हैं तो आप उसको करते हैं डिस्करेज। तो एडवोकेसी चूंकि नाउन है इसलिए डिस्करेजमेंट यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। बैकिंग का अर्थ भी सपोर्ट करना होता है, एडवांसमेंट का अर्थ होता है आगे जाना और असिस्टेंस का अर्थ है सहयोग करना, ठीक है। अब यहाँ पर हम इडियम देखते हैं, put one's foot down. Put one's foot down, इसका अर्थ ये होता है कि जब कोई अपोजिशन आता है या कोई डिसोबीडियंस आता है या कोई विपत्ति जब आती है तो उस समय एक, एक दृढ़ निश्चित रहना, एक फर्म स्टेप लेना, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर होगा adopt a firm policy when faced with opposition और डिसोबीडियंस। एक, एक दृढ़ निश्चित रहना, एक फर्म पॉलिसी को अपनाना कि मैं करूंगा तो इसी काम को करूंगा, नहीं तो नहीं करूंगा, या मैं ऐसा ही करूंगा, इसके अलावा कुछ नहीं करूंगा। तो put one put one's foot down का मतलब होता है अडॉप्ट अ फर्म पॉलिसी, एक मजबूत पॉलिसी का सहारा लेना। तो यहाँ पर आपका सी जो होगा वो सही आंसर होगा।
Whistle in the dark, whistle in the dark का क्या अर्थ है? काफ़ी इंपॉर्टेंट ये इडियम है और विसल इन द डार्क का अर्थ है कि आपको डर लग रहा है लेकिन आप बहाना बना रहे हैं कि आपको डर नहीं लग रहा है। प्रिटेंड टू बी अनअफ्रेड, ठीक है, प्रिटेंड टू बी अनअफ्रेड इसका सही आंसर होगा विसल इन द डार्क। और यहाँ पर आप देख सकते हैं to attempt to summon up one's courage, अपने साहस को इकट्ठा करना, हालांकि आपको डर लग रहा है लेकिन आप बहाना बना रहे हैं कि आपको डर नहीं लग रहा है, तो उसको हम बोलते हैं विसल इन द डार्क। ठीक है, एक ये इडियम भी पूछा जाता है विसल इन द विंड, और इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ होता है if you describe someone as whistle in the wind you mean that they are trying unsuccessfully to change something which can not be changed. Whistle in the wind का मतलब है कि ऐसी चीज़ को चेंज करने की कोशिश करना जो चेंज नहीं हो सकती। तो ये भी इडियम एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इडियम है और इसको आप एक्स्ट्रा में देख सकते हैं। हालांकि ये एग्ज़ाम में नहीं पूछा गया है लेकिन आगामी एग्ज़ाम्स में ये पूछा जा सकता है, विसल इन द विंड. यहाँ से सेंटेंस इंप्रूवमेंट का सेक्शन आपका शुरू होता है। I am always wondered what it would be like to be inside a chocolate factory. Sentence का मतलब क्या है? What it would be like, जैसे हम बोलते हैं what it would be like, मतलब ऐसा करना कैसा लगता है। जैसे यदि मैं बोलूं कि what it would be like to to kite to fly a kite, मतलब पतंग उड़ाना कैसा लगता है, मतलब ये इसका एक्सपीरियंस जो रहता है वो कैसा रहता है। What it what it would be like to drive a car, ठीक है। और यहाँ पर एक फ्रेज आया है I wonder, तो चूंकि यहाँ पर वंडर्ड दिया है इसलिए यहाँ पर हम बोलेंगे I have always wondered. Have आएगा, फिर ऑलवेज बीच में आएगा और उसके बाद वंडर्ड आएगा। I have always wondered, चूंकि यहाँ पर थर्ड फॉर्म है वर्ब की इसलिए हम बोलेंगे आई हैव ऑलवेज वंडर्ड। ठीक है, इस फ्रेज का मतलब क्या होता है? यदि आप बोलें I wonder if, I wonder whether, ठीक है, इसके बाद हम इफ और वेदर का प्रयोग करते हैं और इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब हम देख लेते हैं। A polite way of asking someone for something such as information. यदि आप किसी व्यक्ति से कोई रिक्वेस्ट कर रहे हैं कुछ काम करने के लिए, या कोई इन्फॉर्मेशन आप जानना चाहते हैं, या कोई फेवर आप लेना चाहते हैं, तो I wonder जो है एक पोलाइट तरीका है कहने का, एक विनम्र तरीका है किसी व्यक्ति से कुछ रिक्वेस्ट करने का। जैसे कि आप यहाँ पर एग्जाम्पल देख सकते हैं, I wondered if you could possibly lend me some money, ये पास्ट टेंस में है actually. I was wondering whether you would like to come to the theatre with me, मतलब आ, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाह रहा था कि क्या आप मेरे साथ थिएटर तक आएंगे। ठीक है, I wonder if you would do me a favour, मैं जानना चाहता हूँ, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मैं आपसे पोलाइटली पूछना चाहता हूँ कि क्या आप मुझे एक फेवर देंगे, क्या आप मेरा एक काम करेंगे। तो ये इसका मतलब होता है इस फ्रेज का, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये।
सेंटेंस इंप्रूवमेंट में सेकंड पार्ट देखते हैं, they loaded their ships with spices and silks and returns with the summer monsoon. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। और ये चीज़ ध्यान रखिए कि जीके और इंग्लिश में, एसएससी में, हालांकि मैथ और रीजनिंग में भी ये बात सही है कि 70% जो क्वेश्चन होंगे वो सिंपल होंगे, ट्रिकी नहीं होंगे। ट्रिकी जो क्वेश्चंस होंगे वो 30% क्वेश्चन होंगे और आपका जो सिलेक्शन होगा वो ट्रिकी क्वेश्चन के बेस्ड पर ही होगा कि नंबर ऑफ ट्रिकी क्वेश्चंस आपने कितने किए हैं। तो 70 क्वेश्चन तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बहुत ही सरल होंगे, या बहुत ही सरल नहीं तो आप इजी टू मॉडरेट मान सकते हैं उनको, लेकिन जो ट्रिकी क्वेश्चन होंगे उन उन पर आपका सिलेक्शन और आपकी रैंक जो है वो डिपेंड करेगी। तो चूंकि ये सेंटेंस पास्ट में है, लोडेड लिखा हुआ है, इसलिए यहाँ पर हम रिटर्न्ड यानी ईडी फॉर्म का प्रयोग करेंगे। Select the correct spelled correctly spelled word. Loop holes यानी कमियां या खराबियां, किसी चीज़ की कमियां या खराबियां, तो लूप होल्स की सही स्पेलिंग इसमें फर्स्ट वाला जो वर्ड है ये इसकी सही स्पेलिंग है। ये एक नया वर्ड है और इसका अर्थ होता है वेयर फोर। इसका अर्थ एक्चुअली वेयर नहीं होता, इसका अर्थ होता है वाई, और इसकी सही स्पेलिंग होगी W H E R E F O R E, wherefore. ठीक है, तो वेयर फोर का जो अर्थ है वो यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसका इसका मतलब होता है वाई या फॉर what reason, ये इसका मतलब होता है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के ये कुछ क्वेश्चन हैं। Diminish in value over a period of time, किसी चीज़ की वैल्यू कम हो जाना, किसी चीज़ की कीमत कम हो जाना, उसको हम क्या बोलेंगे? उसको हम बोलेंगे डेप्रिशिएट या डेप्रिशिएशन। एस्केलेट का अर्थ होता है बढ़ना, ऑगमेंट का भी बढ़ना होता है, इन तीनों का ही अर्थ होता है कीमत में या स्टेटस में बढ़ना। तो डेप्रिशिएट यहां पर आपका सही आंसर होगा। और एक ये नया वर्ड यहां पर देखने को मिल रहा है एग्रेंटाइज, इसका मतलब भी होता है इंक्रीज द पावर, स्टेटस और wealth of something. Not able to produce children, इसका क्या आंसर होगा? Not able to produce children, इसका सही आंसर होगा स्टेराइल। इसके दो मीनिंग होते हैं, अभी हम एक्सप्लेन करेंगे इसके, और इन तीनों वर्ड्स के मीनिंग हम देख लेते हैं। तीनों वर्ड्स के मीनिंग क्या होंगे? एक तो होता है फेकंड जिसका अर्थ होता है प्रोडक्टिव, एक होता है ग्रेविड जिसका अर्थ होता है प्रेग्नेंट या फुल ऑफ एग्स, और एक होता है हेबेटिक जिसका अर्थ होता है पर्टेनिंग टू और अकरिंग इन पॉवर्टी। मतलब जब एक व्यक्ति की युवा अवस्था यानी उसकी जवानी जब स्टार्ट होती है तो उससे संबंधित कोई चीज़ होती है। बायोलॉजी का एक टर्म है हेबेटिक, उसको हम बोलते हैं। ग्रेविड का अर्थ होता है प्रेग्नेंट या फुल ऑफ एग्स, जैसे फिश होती है, ठीक है, वो फुल ऑफ एग्स, उस सेंस में आप यूज करते हैं। और फेकेंड का अर्थ होता है प्रोडक्टिव। स्टेराइल के एक्चुअली दो मीनिंग हैं। एक तो मीनिंग है इसका होता है फ्री फ्रॉम बैक्टीरिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ इसको पूरा पढ़ सकते हैं। और एक मीनिंग इसका होता है not able to produce children और यंग, दो इसके मीनिंग होते हैं। और यहाँ पर काफ़ी सारे सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी आ, मैंने बताए हैं, उनको भी आप इस वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं।
ये है पैराजम्बल और ये अलग तरीके का एक पैराजम्बल है, एक पार्ट ऊपर दिया है और बाकी पार्ट को आपको अरेंज करना है, ठीक है। ये जो पार्ट दिया है इस पार्ट के साथ इन पार्ट्स को आपको अरेंज करना है और एक्स वाई जेड का कॉम्बिनेशन क्या होगा वही आपका आंसर इसमें होगा। He does not, he does not mean, he does not mean, mean एक वर्ब है तो इसके बाद हम आप टू जोड़ सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, वर्ब के बाद वर्ब जुड़ती है, ठीक है। तो he does not mean to indicate that the relation, relation के बाद आप इज जोड़ सकते हैं क्योंकि रिलेशन के बाद व्हेन तो जुड़ेगा नहीं, तो रिलेशन के बाद इज जुड़ जाएगा। He does not mean to indicate that the relation is any the less uniform or dependable when he denies that it is casual. He does not mean, ये हो जाएगा first, to indicate that the relation is, ये हो जाएगा सेकंड, यानी आपका ऑप्शन बन जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा Y Z X, Y Z और एक्स, बी इसका सही आंसर होगा। इस क्वेश्चन को देखते हैं, not only people have buying, देखिए एक होती है परचेजिंग पावर है और उसको, उसको हम बोलते हैं बाइंग कैपेसिटी, तो बाइंग के साथ कैपेसिटी वर्ड जुड़ जाएगा, ठीक है जी। तो फर्स्ट ये हो जाएगा, not only people have buying capacity in the city, people here are also quite concerned about, they are concerned about what, they are concerned about environmental and environment and health. तो ये हो जाएगा आपका थर्ड, वाई जेड और एक्स, इसमें भी वाई जेड एक्स आपका आंसर होगा, ठीक है। लॉजिकली आपको सेंटेंसेस को कनेक्ट करना है और लॉजिकली आप कनेक्ट करते हैं तो आप आ, मुझे लगता है कि आप सही आंसर तक पहुंच सकते हैं। एक्टिव पैसिव वॉइस का सेंटेंस है और ये तो सिंपल आते हैं, इसमें कुछ भी कठिन नहीं है। The director will give you instructions, instruction से सेंटेंस ये स्टार्ट होगा और सेंटेंस ये स्टार्ट होगा इंस्ट्रक्शन से, क्योंकि डायरेक्टर इसमें सब्जेक्ट है, विल इसमें हेल्पिंग वर्ब है, गिव इसमें मेन वर्ब है और यू इसमें ऑब्जेक्ट है, इंस्ट्रक्शन भी ऑब्जेक्ट है। यू एक्चुअली इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और इंस्ट्रक्शन इसमें डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, तो यू से भी स्टार्ट हो सकता है, आ, लेकिन इसमें यू का ऑप्शन ही नहीं दिया है। Instructions will be given to you by the director या you will be given instructions by the director. यदि यू का ऑप्शन दिया है कि यू विल बी गिवन, या हालांकि यहाँ पर यू विल गेट का दिया है लेकिन ये एक्टिव वॉइस है और ये भी एक्टिव वॉइस है, तो चूंकि यू का इसमें पैसिव वॉइस नहीं दिया, एक्चुअली इस सेंटेंस के दो पैसिव वॉइस बन सकते हैं, एक यू से बन सकता है और एक इंस्ट्रक्शन से बन सकता है। तो यू वाला जो बनेगा वो इसमें ऑप्शन में नहीं दिया है, तो इसलिए आपका सही आंसर होगा इसमें B, instruction will be given to you by the director.
ये नरेशन का एक क्वेश्चन है, what makes you so sad, she asked Manoj. ठीक है, तो इसको हम कैसे चेंज करेंगे? देखिए, एक इसमें ये पार्ट है और एक ये पार्ट है। ये है आपका रिपोर्टिंग पार्ट, ये है आपका रिपोर्टेड पार्ट। ठीक है, रिपोर्टिंग पार्ट का ये है सब्जेक्ट और ये है ऑब्जेक्ट, और इस पार्ट को आपको चेंज करना है। ठीक है, तो चूंकि ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है इसमें, तो इसलिए इसमें she asked Manoj हम बोलेंगे। शी आस्क्ड नहीं होगा, she has asked नहीं होगा, she asked Manoj, और यहाँ पर आएगा मनोज के स्थान पर मनोज को हम चेंज करेंगे इस ऑब्जेक्ट के हिसाब से, यानी यू के हिसाब से। मतलब ये यू के स्थान पर मनोज का इक्विवेलेंट आएगा और मनोज का इक्विवेलेंट प्रोनाउन जो होगा वो होगा ही, और ही का ऑब्जेक्टिव केस होगा हिम। तो यहाँ पर सही आंसर होगा she asked Manoj what made him so sad. ठीक है, she asked Manoj what makes him नहीं होगा, what made, क्योंकि पास्ट में है ये, तो यहाँ पर इसका सही आंसर ये होगा आपका सी वाला, ये इसका सही आंसर आपका होगा। ये है एक पैसेज और इस पैसेज को हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। The quest to find life outside the solar system got a big boost with the discovery of seven earth size extra solar planet और exoplanet orbiting a dwarf star about 40 light years away. देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नासा है और दूसरे जितने भी साइंटिस्ट हैं वो पृथ्वी से आगे लाइफ को खोजने की कोशिश में कर लगे हुए हैं कि हमारे सोलर सिस्टम के बाहर हमें और कोई जगह मिल जाए जहां पर हम लाइफ को बसा सकें। जैसे, जैसे हमारी पृथ्वी है, उस पृथ्वी के अलावा हम दूसरी, दूसरी जगह किसी पृथ्वी को ढूंढ सकें और वहाँ पर लाइफ को हम कर सकें। तो इसीलिए इस, ये जो क्वेस्ट है, ये जो खोज चल रही है, इसको एक, इसको एक बड़ा बूस्ट मिला है। The quest to find life outside the solar system got a big boost, मतलब इसको एक बूस्ट मिला है किस चीज के साथ? With the discovery of seven earth size extra solar planets. ये एक्स्ट्रा सोलर प्लैनेट्स खोजे गए हैं जिनको हम बोलते हैं एक्सोप्लैनेट्स। और ऑर्बिटिंग ए ड्वार्फ स्टार, एक ड्वार्फ स्टार है उसके आसपास ये, ये घूम रहे हैं। अबाउट 40 लाइट ईयर्स अवे, और पृथ्वी से 40 प्रकाश वर्ष ये दूर हैं। ठीक है, लाइट ईयर जो है एक डिस्टेंस की एक यूनिट है। ठीक है, इसमें हम, इसमें हम इनकी, इनकी जो डिस्टेंस होती है, अ, सोलर ऑब्जेक्ट्स की, इसको हम मेज़र करते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक हमने समझ लिया। अब हम आगे देखते हैं। Unlike earlier discoveries of exo, exoplanets, all seven planets could possibly have liquid water. देखिए, लाइफ के लिए लिक्विड वाटर होना जरूरी है और इसमें वैज्ञानिकों ने ये खोज की है कि एक्सको, एक्सोप्लैनेट्स पर सारे सात जो प्लानेट हैं उस पर लिक्विड वाटर हो सकता है, जो कि अ की टू लाइफ, जो कि जीवन जीने के लिए बेहद जरूरी है। ठीक है, as we know it on earth.
With three planets having the greatest chance, मतलब इसमें इन सात प्लानेट्स में से जो थ्री प्लानेट्स हैं उसमें वहाँ पर पानी होने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं। This is by far the largest collection of earth like planet in the habitable Goldilocks zone of a star. देखिए गोल्डीलॉक जोन क्या होता है? गोल्डीलॉक जोन ऐसा जोन होता है जहां पर जो स्टार मिलेगा, इस इस लोकेशन पर गोल्डीलॉक जोन में जो स्टार मिलेगा वो हैबिटेबल हो सकता है, क्योंकि वो ना ना तो ज़्यादा गर्म होगा ना ज़्यादा ठंडा होगा, इसलिए वहाँ पर पानी होने की संभावना हो सकती है। उसको हम बोलते हैं Goldilocks zone. Neither too close nor too far from star. Star से जो ना ज़्यादा, स्टार से एक ऐसा प्लानेट ना ज़्यादा दूर है ना ज़्यादा पास है, उसको हम बोलेंगे Goldilocks zone, which raises the possibility of liquid water being present on the surface. क्योंकि ज़्यादा गर्म होगा तो पानी उड़ जाएगा और ज़्यादा ठंडा होगा तो बर्फ़ हो जाएगी वहाँ पर, तो इसलिए गोल्डीलॉक जोन के जो प्लानेट्स हैं वहाँ पर लाइफ हो सकती है। यहाँ से पढ़ते हैं only earth has liquid water in the solar system. Solar system में केवल अर्थ एक ऐसा प्लानेट है जिस पर लिक्विड वाटर है, और चूंकि इस पर लिक्विड वाटर है इसलिए यहाँ पर लाइफ है। Since the dwarf star is much cooler than the sun, dwarf star जो है वो सन से ठंडा है। The dimming of light each time a planet passes or transits before the star could be easily recorded from earth, unlike in cases when planet transit a sun like bright star. इसका सिंपल सा मतलब ये है कि अर्थ से यदि प्लानेट प्लानेट की एक्टिविटी को हम रिकॉर्ड करें तो यदि वो स्टार के पास है तो उसको आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं, क्योंकि सन के पास है यदि वो होगा तो उसकी गर्मी की वजह से वो रिकॉर्डिंग जो होगी वो प्रॉपर नहीं हो पाएगी। Since the initial discovery of three planet was made using Chile based transiting planet and uh, planetesimal small telescope, मतलब इसका जो इनिशियल डिस्कवरी हुई थी जो तीन प्लानेट की, वो चिली एक देश है, वहाँ पर एक टेलीस्कोप है उसकी मदद से की गई थी और इसका नाम है ट्रैपिस्ट। अब यदि आपने ये समझ लिया है पूरा पैसेज तो इन क्वेश्चंस के आंसर आप बहुत ही आसानी से आप दे सकते हैं। The telescope TRAPPIST is in which country? Chile में है ये, इसका आंसर होगा Chile. What is essential to have the possibility of life on a planet? एक प्लानेट पर जीवन होने के लिए क्या जरूरी है? पॉसिबिलिटी या presence of liquid water. B यहां पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं what is the Goldilocks zone. Goldilocks zone क्या होता है? गोल्डीलॉक जोन होता है the correct distance of a planet from its star to have possibility of having liquid water. एक प्लानेट की एक स्टार से करेक्ट दूरी ताकि वहां पर लिक्विड वाटर मिल सके, उसको हम बोलते हैं गोल्डीलॉक जोन।
What made it easier to record the passage of the planet in front of the star? किस चीज़ ने प्लानेट की रिकॉर्डिंग को सरल बना दिया? इसका आंसर होगा the fact that the star is much smaller and cooler than our sun. First इसका सही आंसर होगा। और यहाँ देखते हैं how many planets in our solar system have liquid water. केवल एक, क्योंकि पृथ्वी पर ही केवल पानी है और किसी जगह पानी नहीं है, तो इसका आंसर होगा सी। इस तरीके से इस इन क्वेश्चंस को आपको कॉन्फिडेंस के साथ सॉल्व करना है। और ये था SSC CGL 2017 का प्रीवियस ईयर पेपर, ये सेट 4 है, ये 6 अगस्त 2017 को इवनिंग शिफ्ट में हुआ था। तो इस इस वीडियो क्लास के रिगार्डिंग कोई भी आपका फीडबैक है तो इस ईमेल आईडी पर आप मुझे भेज सकते हैं, और कोई भी आपका फीडबैक है, कोई भी कोई भी आपकी क्वेरी है, कोई भी आपका डाउट है तो इन कॉल एंड व्हाट्सएप नंबर पर भी आप मुझसे बात कर सकते हैं। इस वीडियो क्लास को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.